साथियों नमस्कार। मैं janjagran चैनल से मदन सरोज आज आपको मिलवा रहे हैं पूर्व अपर कमिश्नर श्री माताफेर जी से। सर आप अपना परिचय दीजिए।
मैं माताफेर सरोज, रिटायर्ड एडिशनल कमिश्नर मिर्ज़ापुर प्रशासन 2016 में रिटायर हुआ हूँ। इससे पहले 16 साल तक एसडीएम रहा, चार साल एडीएम रहा। आप किस चैनल से हैं, मुझे शंका हो रही है कि जो आप हमारा इंटरव्यू ले रहे हैं ये दिखाएँ भी, दिखाएँगे भी या नहीं दिखाएँगे। पहले तो मुझे यही शंका है, यदि आप दिखाएँगे तो समाज में अच्छा संदेश जाएगा।
तो हम तो सर लोगों के सामने आपका इंटरव्यू प्रसारित करने के लिए ही आए हैं, दिखाने के ही लिए आए हैं और janjagran चैनल के माध्यम से आ, लोगों तक आपकी बात पहुंचाने के लिए ही आए हैं।
चलिए,
तो
इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
तो सर आज हम आ, हमारे कुछ मुद्दे हैं, कुछ सवाल हैं जो आपसे जानना चाहेंगे, क्योंकि आप अपर कमिश्नर जैसे महत्वपूर्ण पद पे भी रहे हैं और नौकरी में रहते हुए भी बहुत सारे ऐसे सामाजिक मुद्दों को देखे होंगे और उन पर आ, काम भी किए हैं। तो सर मैं जैसा कि इस समय आ, देखा जा रहा है, कभी हमारे यहाँ कल एक घटना हुई, एक व्यक्ति जो कि शराब पी करके उसकी शराब पीने से उसकी मृत्यु हो गई और पोस्टमार्टम रिपोर्ट में भी उसका शराब पीने से मृत्यु होने की पुष्टि हुई है। तो आप शराब को कितना दोष देंगे या सरकार जो शराब पर पाबंदी नहीं लगा रही है उस पर कितना क्या कहना चाहेंगे?
बहुत संवेदनशील प्रश्न है आपका। यहाँ व्यक्ति विशेष की बात नहीं है, अभी आप एक व्यक्ति का दर्द देखकर आ रहे हैं, आपके हृदय में इतना बड़ा दर्द उठा है। अभी आपने थोड़े दिन पहले आपने गोरखपुर में बच्चों के मौत का सिलसिला भी सुना होगा, जिसमें डॉक्टर कफील को जो है सस्पेंड भी कर दिया गया और आज भी वो जो है उसके खिलाफ एफआईआर की गई। आज भी वो बेचारा दर दर की ठोकरें खा रहा है। ये समाज में जो है समाज की कुरीतियाँ हैं, इन कुरीतियों को दूर करने के लिए janjagran बड़ा ज़रूरी है। आपके चैनल का नाम है चूँकि जागरण चैनल, janjagran चैनल नाम है, इससे मुझे उम्मीद है कि आप जो है सद्भावनापूर्ण ढंग से आप प्रचार प्रसार करके नशाबंदी पर जो है अभियान चला करके लोगों को जागृत करेंगे। बाकी आप ये चाहें कि कोई चीज़ बंद हो जाए, बंद करा पाना बहुत मुश्किल है, किंतु सुधार कर पाना आसान है। इसलिए आप सुधार की दिशा में काम करें, मेरी आपसे ही अपेक्षा है।
तो सर ठीक है। तो जैसे सर आप अक्सर हम टीवी में देखते हैं, अखबारों में पढ़ते हैं कि फला जगह पे आज सैकड़ों लोगों की जहरीली शराब से मौत हो गई। ये हर जगह की हर जगह की सर वो समस्या है, कई ज़िलों में होता रहता है, इलाहाबाद में हुआ। तो क्या ऐसा नहीं होना चाहिए कि सरकार को जिस तरह बिहार सरकार ने पूरे बिहार में शराबबंदी की है तो क्या उत्तर प्रदेश सरकार या पूरे भारत में शराबबंदी नहीं हो सकती है?
क्यों नहीं हो सकती है? होने के लिए तो अगर दृढ़ इच्छा हो तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन इसके लिए कई चीज़ें हैं। दृढ़ इच्छा के साथ साथ संसाधन की बात है। इसके जो शराब के ठेके से राजस्व मिलता है, उसकी हानि का जो सवाल उठता है कि उसकी प्रतिपूर्ति कहाँ से होगी। जब तक बजट में उसकी प्रतिपूर्ति का प्राविधान नहीं हो जाएगा तब तक कोई भी सरकार हाथ नहीं डालेगी। ऐसी स्थिति में जो चैनल्स हैं, जो मीडिया है, चाहे वो चार प्रकार की मीडिया है, चारों प्रकार की मीडिया प्रयास करे और मीडिया के लोग प्रयास करें तो हो सकता है कि सुधार काफ़ी कुछ हो।
तो क्या सर आप ये कहना चाहते हैं कि इंसानी ज़िंदगी पर जो है राजस्व ज़्यादा मायने रखता है?
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है कि इंसानी ज़िंदगी से बढ़कर राजस्व है, किंतु जो विकास के संसाधन हैं, विकास के संसाधन के लिए जो है वो टैक्सेस ज़रूरी है। पूरा देश, कोई भी देश हो, जितने भी विकसित देश हैं, चाहे वो अमेरिका हो, चाइना हो, जापान हो, कोई भी देश है, वो उसका जो विकास जो है वो टैक्स पे ही आधारित है और टैक्स पे ही अपने देश का भी विकास है। तो मैं ये नहीं कहता कि इंसानी ज़िंदगी से बढ़कर है, इंसानी ज़िंदगी से बढ़कर कुछ भी नहीं है। जब इंसान ही नहीं रहेंगे तो टैक्स लेके, राजस्व लेके क्या करेंगे? ऐसी स्थिति में ये उन्मूलन करना जो है वो बहुत ही अच्छा, janjagran के माध्यम से हो तो और ज़्यादा अच्छा है, और अगर बंदी हो जाए तब भी जो उसके लिए अपने रास्ते को निकाल करके सरकार कर सकती है।
अभी तो सर देखने को मिलता है कि हमारे अपने बहुजन समाज में बहुत सारे तमाम संगठन बने हुए हैं जो कि जन जागरण पे, शिक्षा पे, नशा मुक्ति पे काम कर रहे हैं। तो उनके लिए सर क्या मैसेज देना चाहेंगे कि वो किस तरह से लोगों को जागरूक करें या किस तरह से लोगों के बीच अपनी बातों को रखें?
मानवाधिकार के बहुत सारे लोग जो है इस काम में लगे हुए हैं और ये शिक्षा की कमी कह लीजिए कि अभी जो है हमारी लिटरेसी इतनी कम है। उसे बहुत सारे आंध्रा में आप सुने होंगे, वहाँ लिटरेसी परसेंट बहुत ज़्यादा है, यहाँ हमारी लिटरेसी परसेंट बहुत कम है। इलिटरेट होने के कारण जो है ज़्यादा जो है लोग मौत के शिकार हो जा रहे हैं। और यूँ अगर ये प्रयोजित है तो ये बहुत ही गलत है, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, उनको जेल जाना चाहिए, दोषी व्यक्तियों को कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए, जिससे समाज में एक मैसेज जाए और समाज जो है शिक्षित होकर के ये जो है अपना अपना और अपने भविष्य का सुधार कर सकें।
सर अभी जैसे कि एकाएक बहुत कई घटनाएँ हो रही हैं, हत्याएँ हो रही, लूटपाट हो रही हैं और जैसे कि योगी सरकार ने कुछ ऐसी भी हत्याएँ हुई जिसमें मुआवजा, नौकरी ये सब जो है कुछ लोगों को दी, कुछ लोगों को नहीं देती है। तो क्या आपको लगता है कि जैसे कि आ, सरकार जाति भेदभाव कर रही है मुआवजे में भी?
एकदम सही प्रश्न है आपका और ये एकदम हंड्रेड एंड वन परसेंट सही है कि जो भी प्रशासन, चूँकि मैं प्रशासन में बहुत सारी नौकरी में ये सब देख चुका हूँ, तो ये जो है जितना दबाव होता है प्रशासन के ऊपर, जितना दबाव होता है उतना प्रशासन शासन संवेदनशील होता है और उस संवेदनशीलता के आधार पे ही मुआवजा देता है। अगर कोई ऐसे गरीब आदमी जो है नाली के कीड़े मकोड़ों की भांति मर जाता है, एक्सीडेंट होके मर जाता है, दुर्घटना होके मर जाता है, शराब पे जहरीली शराब पी के मर जाता है, उसका कुछ भी नहीं होता, किसी का कुछ भी नहीं होता, उसको कोई मुआवजा नहीं मिलता है। अगर वहीं कोई जो है हाई फाई फैमिली से बिलोंग करता हो और हाई फाई नेता से बिलोंग करता हो और उस नेता के परिवार का कोई आदमी जहरीली शराब से मर जाए तो तूफान मच जाएगा कि अरे बड़ा हो, ये बहुत बड़ा घटना हो गई, इनको तो इतना मुआवजा दे करके इनकी पूरी ज़िंदगी का जितना ये पूरी ज़िंदगी में नहीं कमा सकते थे उसका एवरेज लगा करके मुआवजा दे करके इनकी प्रतिपूर्ति की जाए जिससे कि ये लोग शांत हो सकें। इस तरह शांत किया जाता है।
सर एक लास्ट सवाल है आपसे कि अभी आपने बातों ही बातों में चर्चा किया था कि गोरखपुर मेडिकल कॉलेज में जो बच्चों की मृत्यु हुई थी ऑक्सीजन की कमी से, वहाँ पे डॉक्टर कफील जी को बलि का बकरा बनाया गया, तो क्या वो एक सोची समझी साजिश के तहत था या वास्तव में वो आरोपी थे या उसके पीछे कुछ और बड़ी मसलियाँ थी?
बड़ी मछलियों को तो कोई पूछ ही नहीं सकता है। जो सोची समझी साजिश के तहत जो संवेदना रखता है गरीबों के प्रति, दुखियों के प्रति, अछूतों के प्रति, जिसके हृदय में संवेदना है, जो बहुजनों के प्रति संवेदना रखता है, उसे चिन्हित कर लिया जाता है और उस चिन्हीकरण की वजह से ही उसको जो है सूली पे चढ़ा दिया जाता है। इसी के शिकार हमारे डॉक्टर कफील हो गए।
रिटायरमेंट के बाद भी इस उम्र में भी समाज के लिए बहुत काम कर रहे हैं, दूर दूर तक जाते हैं, लोगों को जागरूक करते हैं, तो ऐसे में सर आप समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं?
अच्छा प्रश्न है आपका। अभी दिनांक एक सितंबर 2019 को मैं नासिक गया था। वो पूरे भारतवर्ष के विद्यार्थियों का सम्मेलन था। भारत के जितने भी बहुजन समाज के विद्यार्थी थे उनका सम्मेलन था। उसमें हमें चीफ गेस्ट बनाया गया था और उसमें हमारे जो बहुजन के और बामसेफ के जो मुखिया हैं मेश्राम साहब के साथ में, हम लोगों ने उन बच्चों को ये संदेश देने का प्रयास किया जो है कि हमारा विद्यार्थी जो है, आप जैसे नवयुवक जो है, आप जैसे पढ़े लिखे लोग ही इस देश को चलाने की क्षमता रखते हैं, नेतृत्व करने की क्षमता रखते हैं। और आप अगर आगे आएंगे, आप अगर नेतृत्व करेंगे तो आपको निर्माण करने के लिए हम जितना हो सकता है वो प्रयास करते हैं, रात दिन लगे रहते हैं कि हमारे जो है छात्र जो है, बच्चे जो है, पढ़ने लिखने वाले जो है, युवा पीढ़ी जो है, वो जो है संविधान के दायरे में रह करके इतना ज़्यादा आगे बढ़े, ऐसा नेतृत्व पैदा करे, ऐसा नेतृत्व, ऐसा अपने अंदर एक नेतृत्व पैदा करे कि वो देश की बागडोर संभालने लायक हो सके।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।